साथियों नमस्कार, मैं Onkar goswami आपका इस चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। हम पढ़ रहे हैं hindi sahitya ka sankshipt itihas की सीरीज के अंतर्गत आदिकाल को, और आज के वीडियो में हम जानेंगे आदिकालीन hindi sahitya की प्रवृत्तियों के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो अंत तक देखें और आप अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर दें। आदिकालीन hindi sahitya की जो प्रवृत्तियां हैं उनको यदि बिंदुवार हम समझे तो इस प्रकार रहेगी। hindi sahitya में किसी काल की प्रवृत्तियां उसके उपलब्ध साहित्य सामग्री के आधार पर निर्धारित की जाती हैं। तो इसका जो निर्धारण है प्रवृत्तियों का, वह उपलब्ध साहित्य सामग्री के आधार पर किया जाता है। पहली बात, उस समय की साहित्यिक कृतियों का विश्लेषण करने से ज्ञात होता है कि इस काल के साहित्य की क्या विशेषताएं रही है। तो उनकी जो विशेषताएं क्या है, यह हम उस समय की जो साहित्यिक कृतियों का विश्लेषण करेंगे तो हमें पता चलेगा। आदिकाल भाषा की दृष्टि से संक्रांति काल रहा है। भाषा की दृष्टि से ये काल रहा है संक्रांति काल, क्योंकि यहाँ पर अपभ्रंश और हिंदी दोनों की कृतियाँ इसमें शामिल है, और अपभ्रंश से फिर अवहट्ठ और फिर हिंदी का रूप hindi sahitya में अपनी गति को प्राप्त होता है। और भावों की दृष्टि से आध्यात्मिक तथा चरित्र प्रधान काव्य एवं बाद में वीर रस व श्रृंगारिक रस से युक्त रहा है आदिकालीन साहित्य। सातवीं शताब्दी का काल अपभ्रंश साहित्य का अभ्युदय काल था। तो सातवीं शताब्दी है वह अपभ्रंश के साहित्य का अभ्युदय यानी कि उदय होने का काल था, किंतु अपभ्रंश में भी धीरे धीरे अवहट्ठ या पुरानी हिंदी का समावेश हो रहा था। अवहट्ठ जिसे पुरानी हिंदी कहा जाता है, यह अपभ्रंश से इसका अपभ्रंश के बाद में यह अपभ्रंश से धीरे धीरे यह इसका निर्माण होने लगा। और जो मधुर पद थे, मधुर भाषा थी अव अपभ्रंश की, उसे फिर अवहट्ठ कहा गया और उसे ही पुरानी हिंदी कहा जाने लगा, जिसके कारण यह परिनिष्ठित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी का रूप धारण कर रही थी। फिर भी साहित्यिक प्रवृत्तियाँ <clears throat> अपना रूप लिए हुए थी। अतः प्रमुख प्रवृत्तियों का निरूपण करते हैं तो अनेक प्रवृत्तियाँ सामने आती हैं। अब हम इसे बिंदुवार आदिकाल की प्रवृत्तियों पर चर्चा करते हैं। सबसे पहला बिंदु है वीर गाथात्मक काव्य रचनाएं। इस काल के अंदर वीर गाथात्मक काव्य रचनाएं रची गई। आदिकालीन साहित्य में वीर गाथाओं का विशेष प्रचलन था।
जिसमें कवि अपने आश्रयदाता की वीरता, साहस, शौर्य व पराक्रम को अतिरंजित बनाकर प्रस्तुत करते थे। तो कवि अपने आश्रयदाता का साहस का जो अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन है वो अपनी रचनाओं में करता था। युद्धों का सजीव चित्रण भी किया जाता था। कवि जो होता था वह युद्ध के अंदर हिस्सा लेता था और उत्साहवर्धन करता था उन योद्धाओं का, और उस युद्ध का वर्णन बाद में भी वह अतिशयोक्तिपूर्ण करता था और सजीव वर्णन ऐसा लगता था जैसे वह युद्ध भूमि में अभी भी मौजूद है। इन युद्धों का कारण नारी सौंदर्य। अब उन युद्धों का कारण क्या था? वह तो पहला तो था नारी सौंदर्य या साम्राज्य विस्तार। कोई इन दोनों में से कोई एक थी। या तो किसी नारी के लिए, नारी को प्राप्त करने के लिए युद्ध होता था या फिर अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए युद्ध होता था। राज्यों को विजय करके अपने साम्राज्य में मिलाना एवं शक्ति का विस्तार करना था। आश्रयदाताओं को प्रसन्न करने के लिए कविगण उनकी प्रशंसा को अतिशयोक्तिपूर्ण ढंग से वर्णित करते थे। तो उनका जो अतिशयोक्तिपूर्ण ढंग से वर्णन करने का जो कारण रहा है वह कवि द्वारा आश्रयदाता को प्रसन्न करना रहा है। इस काल का रासो साहित्य इसका प्रमाण है। रासो साहित्य में इसी प्रकार का साहित्य है, अतिशयोक्तिपूर्ण है और आश्रयदाता को प्रसन्न करने के लिए लिखा गया है। इसलिए रामचंद्र शुक्ल ने इस काल का नाम वीर गाथा काल रखा है। यह हम पहले भी पढ़ चुके हैं। वीर गाथा काल नाम रखने वाले हैं आदिकाल का आचार्य रामचंद्र शुक्ल। दूसरा जो इसका प्रवृत्ति है इसकी आदिकाल की, वह है युद्धों का वर्णन। आदिकालीन साहित्य के अंदर युद्धों का वर्णन किया गया है और आदिकालीन साहित्य से प्रतीत होता है कि राजा का प्रजा पर ध्यान कम और अपने साम्राज्य विस्तार का ध्यान ज़्यादा था। यानी कि वह प्रजा पर ध्यान कम देता था और साम्राज्य का विस्तार करने पर ज़्यादा ध्यान रखता था, जिसके कारण आए दिन युद्ध के बिगुल बज उठते थे। तत्कालीन कवियों ने काव्यों में युद्धों का सजीव वर्णन करके जनसमूह में एक चेतना प्रकट की और युद्ध यदि आवश्यक है तो करना चाहिए। युद्ध के समय सेना में ओजस्वी और वीर रस के भावों से कवि सैनिकों में जोश एवं उत्साह भर देते थे। तीसरी प्रवृत्ति रही है संकुचित राष्ट्रीयता। उस समय राष्ट्र की परिभाषा वर्तमान परिभाषा से भिन्न थी। आदिकाल के चारण कवियों द्वारा आश्रयदाताओं की स्तुति तथा प्रशंसा इस प्रकार की गई कि देशद्रोही जयचंद का भी गुण गुणानुवाद कर दिया गया। यानी कि जिस जयचंद ने देशद्रोह किया उसका भी गुणगान किया गया कवियों के द्वारा। किस लिए? कि उस उसके जो आश्रय में रहते थे कवि, वह अपने राजा का गुणगान किया करते थे। जयचंद की प्रशंसा में जयचंद प्रकाश, यह जय जयचंद की प्रशंसा में लिखा गया और इसको लिखने वाले हैं भट्ट केदार। और जय मयंक जस चंद्रिका, इसे लिखने वाले हैं मधुकर कवि। महत्वपूर्ण रचनाएं हैं यह और अक्सर पूछी जाती है इस, या फिर इन मिलान के लिए यह रचनाएं आती हैं परीक्षाओं में। नामक ग्रंथ लिखे गए हैं। ये दोनों ग्रंथ जयचंद के संबंध में लिखे गए हैं, जो कि देशद्रोही था। उस समय राष्ट्र का मतलब एक राजा या सामंत की राज्य सीमा थी। उस समय जो राष्ट्र का मतलब था वह राजा या जो सामंत था उसकी सीमाएं कितनी है वह उसका राष्ट्र है, न कि वर्तमान राष्ट्र भारत राष्ट्र की तरह जिसे वह अपना मानते थे। संपूर्ण भारत को राष्ट्र नहीं समझा जाता था उस समय। इसी कारण पृथ्वीराज चौहान को शहाबुद्दीन गौरी ने परास्त किया। यदि यह भाव उस समय होता भारत एक राष्ट्र है तो फिर ऐसी परिस्थितियां नहीं होती। और यही कारण रहा है कि जो अपनी सीमाओं को भी लोग राष्ट्र मानते थे और इसी कारण पृथ्वीराज चौहान को गौरी से परास्त होना पड़ा था। अगला जो इसकी प्रवृत्ति है आदिकाल की, वह है लोक भाषा साहित्य। आदिकाल में लोक भाषा में साहित्य रचा गया। सातवीं शताब्दी से दसवीं शताब्दी की अपभ्रंश लोक भाषा के रूप में प्रचलित रही। इस समय के सिद्धाचार्यों, जैनाचार्यों एवं नाथ संप्रदाय के अनुयायियों ने लोक भाषा में ही अपनी रचनाएं प्रस्तुत की, जिसमें कर्मकांड, आडंबर व ब्राह्मण मत का विरोधी स्वर उभर कर आया और जनता में नई चेतना जागृत हुई। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखा, यह जो पंक्ति है बहुत महत्वपूर्ण है, हजारी प्रसाद द्विवेदी की है। क्या लिखा है कि साहित्य में प्रधान रूप से इस समय का साहित्य धार्मिक है। इसमें सहज जीवन पर, आंतरिक सुचिता पर और सच्चाई के जीवन पर अधिक जोर दिया गया। यह हजारी प्रसाद द्विवेदी की जो महत्वपूर्ण पंक्ति है। अगली जो विषय वस्तु है या फिर कहें आदिकाल की जो प्रवृत्ति है वह है वीर और श्रृंगार रस का समन्वय। इस समय की साहित्यिक रचनाओं से ज्ञात होता है कि कवि वीर रस और श्रृंगार रस को साथ साथ लिख रहे थे। तो इस समय जो प्रधानता थी रस के अंतर्गत वीर और श्रृंगार रस, इन रसों में जो अधिकांश साहित्य लिखा गया। इस समय के कई युद्ध साम्राज्य विस्तार के साथ नारी सौंदर्य की लालसा में भी लड़े गए, जैसा कि हम पहले जान चुके हैं। रणथंभौर का युद्ध तेरह सौ एक ईस्वी में राव हमीर और अलाउद्दीन खिलजी के बीच हुआ। उसका भी कारण यही नारी सौंदर्य था। हमीर रासो और खुमान रासो में भी वीर रस के साथ श्रृंगार रस का की अभिव्यक्ति हुई है। पृथ्वीराज रासो में नारी सौंदर्य का चित्रण है। बीसलदेव रासो में भी विप्रलंब श्रृंगार का सुंदर निर्वाह किया गया है, यानी कि विरह वर्णन अच्छी तरह से किया गया है। कीर्तिलता और कीर्ति पताका वीर रस की कृति है जो vidyapati पद्या पदावली में अद्भुत नारी सौंदर्य की छटा दिखाई देती है। तो इस तरह से हम देखें तो जो अच्छी बड़ी बड़ी रचनाएं या अधिकांश जो रचनाएं हैं उसमें वीर और श्रृंगार रस का समन्वय है, साथ लेकर चलते हुए हैं और इन रसों का वर्णन है वो अधिक हुआ है।
आदिकाल की जो अगली प्रवृत्ति है वह है ऐतिहासिकता की अपेक्षा कल्पना की प्रधानता, यानी कि इतिहास क्या है और उसका वर्णन करने के बजाय कल्पना को उन्होंने प्रधानता दी, इतिहास को गौण समझा और कल्पना को प्रधान माना। राजाश्रित कवियों का लक्ष्य राजा की प्रशंसा करना था। उनकी दृष्टि में ऐतिहासिकता गौण थी। वे अपनी प्रतिभा को मात्र पोषित करते थे, प्रकट नहीं। इसलिए उनके कृतित्व के प्रदर्शन में केवल उनका स्वार्थमय जीवन निर्वाह का उद्देश्य रहता था। राजा को कल्पना लोक में विचरण कराते रहते और वास्तविकता से दूर रखते थे तथा अतिशयोक्ति युक्त वर्णन करके आश्रयदाता को प्रसन्न रखते थे। यही इन कवियों का उद्देश्य था। अगला जो अगली प्रवृत्ति है वह है प्रबंध और मुक्तक गीत। आदिकाल में दोनों ही रचनाएं रची गई हैं, प्रबंध और मुक्तक दोनों। आदिकालीन काव्य दो रूपों में मिलता है, पहला है प्रबंध और दूसरा है मुक्तक। प्रबंध का मतलब है जो चरित काव्य के रूप में चित्रित होते थे, जैसे जैन साहित्य में चरित काव्यों की परंपरा रही है, तथा प्रबंध काव्य वीर गाथा के रूप में pritjvirajraso और दूसरा मुक्तक गीति काव्य बीसलदेव रासो वर्णित है। तो जो बीसलदेव रासो है वह मुक्तक गीति काव्य है, यह हमें स्मरण रखना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और जो प्रबंध काव्य के रूप में pritjvirajraso है वह वीर गाथा का उदाहरण है। अगली प्रवृत्ति है डिंगल भाषा युक्त काव्य। आदिकाल को शुक्ल जी ने वीर गाथा काल इसी डिंगल भाषा में रचित रासो साहित्य के कारण कहा है। डिंगल भाषा राजस्थानी भाषा का जो चारण कवियों द्वारा जो भाषा का प्रयोग किया गया था उसे डिंगल भाषा कहा गया है। इस काल में राजस्थानी भाषा में जो साहित्य रचा गया वह डिंगल भाषा का साहित्य है। इस प्रकार आदिकालीन साहित्य की प्रवृत्तियों में सिद्धों की वाणी, जैनाचार्यों के चरित काव्य, धार्मिक सिद्धांत, साधना पद्धति, वीर एवं श्रृंगार रस से युक्त प्रबंध और मुक्त गीति काव्य, अपभ्रंश, अवहट्ठ और डिंगल भाषा में रचित काव्य है। और इसमें कौन कौन से छंदों का प्रयोग है, वह दोहा और सोरठा छंद का बाहुल्य है, अधिकता इनकी है दोहा और सोरठा का। और भी छंदों का प्रयोग किया गया है लेकिन अधिक जो प्रयोग है वो दोहा और सोरठा का है, जिसका उद्देश्य लोक चेतना, लोक रंजन और लोकोन्मुख रहा है, जिसमें फागु, चरचरी, khusro की पहेलियां आदि रासो काव्यों में युद्धों का चित्रण तथा श्रृंगार रस, संयोग और वियोग, विशेष रूप से विप्रलंब यानी कि विरह, बीसलदेव रासो एवं संदेश रा, रासो में देखने को मिलता है। छंदों में दोहा और सोरठा के साथ छप्पय, अरिल और उल्लाला का भी प्रयोग हुआ है। तो यदि प्रश्न मुख्य या कहें कि बाहुल्य कौन से छंदों का रहा तो, तो दोहा सोरठा है, और किन का प्रयोग हुआ है तो उसके साथ में छप्पय, अरिल, उल्लाला का भी आप नाम उल्लेख कर सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे आदिकालीन साहित्य का युगीन परिवेश।
आदिकालीन साहित्य की तत्कालीन परिस्थितियां साहित्य को पूर्ण रूप से प्रभावित कर रही थी। यह सत्य है कि साहित्य समाज का दर्पण है। उसकी सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक एवं आर्थिक स्थिति का प्रभाव साहित्य पर अवश्य पड़ता है, क्योंकि साहित्यकार उसी युगीन परिवेश को अपने काव्य में उतारता है। इस समय का धार्मिक, सामाजिक व राजनीतिक वातावरण पूर्ण रूप से दूषित हो रहा था। हर्षवर्धन के शासनकाल के पश्चात विदेशी शक्तियों के आक्रमणों ने हिंदू संस्कृति को झकझोर दिया। इस कारण समाज जातिवाद, धर्मवाद एवं विभिन्न मत मतांतरों से समाज बंट गया था। क्षत्रियों में वीरता एवं बलिदान की प्रतिस्पर्धा हो रही थी। उसका प्रभाव समाज की मर्यादा पर भी पड़ रहा था। नारियां युवावस्था में ही विधवा हो रही हो जाती थी। पुनर्विवाह की परंपरा नहीं थी। नारियां भी मरण को वर्ण करने के लिए, लिए तैयार रहती थी, इसलिए पति की मृत्यु के बाद जोहर कर लेती थी, यानी कि सती हो जाती थी पति की मृत्यु के बाद में। नारी केवल भोग्य समझी जाती थी, इसलिए राजाओं में बहुविवाह परंपरा पनप चुकी थी। तो उस समय नारी की जो स्थिति है वो भोग्य की थी और राजाओं में बहुविवाह की परंपरा थी। इस समय बार बार युद्ध होने के कारण जन धन की हानि होती थी, जिससे आर्थिक दशा खराब होने के कारण समाज के लिए घातक थी। जनता असहाय, पीड़ित एवं दुखी रहती थी। धर्म के नाम पर आडंबरों और पाखंडों का बोलबाला था। तो धार्मिक स्थिति भी बड़ी कमजोर थी, आडंबरों और पाखंड का बोलबाला था। बौद्ध धर्म भी हीनयान और महायान यानी कि बंट चुका था। वज्रयान, सहजयान आदि विभिन्न संप्रदाय में विभक्त होकर कर्मकांडों से युक्त हो गया। जैन संप्रदाय भी वाम मार्गी उपासना पद्धति पद्धति से दूर नहीं रह सका। वैष्णव धर्म में अनेक संप्रदायों ने अपनी जगह बना ली और शैव, शाक्त आदि यौगिक क्रियाओं से चमत्कार दिखाकर समाज को भ्रमित कर रहे थे। इसलिए धर्म में अत्यधिक वितंडता वितंडावाद का बोलबाला था। अशिक्षित जनता उनके जाल में फंस जाती थी। दूसरी तरफ इस्लामी शक्तियां आक्रमण करके हिंदुओं के मंदिर एवं मूर्तियों को ध्वस्त कर रही थी, जिससे हिंदू जनता में ईश्वर के नाम से विश्वास उठ गया था। इसी समय दक्षिण के संत शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, निम्बार्काचार्य आदि अपने दार्शनिक मतों के द्वारा आस्था बनाए रखने का संदेश देते हुए धार्मिक दृष्टि से संपूर्ण भारत को एक सूत्र में जोड़ रहे थे। इन्हीं परिस्थितियों में सिद्धाचार्य ने अपना धार्मिक दर्शन भी व्यक्त किया। यह अंतः संघर्ष का समय था। इस समय भाषा में भी संक्रांति काल चल रहा था। अपभ्रंश के स्थान पर परिनिष्ठित अपभ्रंश, जो संस्कृत भाषा के प्रभाव के कारण तत्सम शब्दावली युक्त बन गई थी, दसवीं से बारहवीं शताब्दी तक का काल संस्कृत साहित्य के लिए अनुपम योगदान का काल रहा। इस युग में साहित्यकार दंडी, राजशेखर, भवभूति, कल्हण, जयदेव, कुंतल एवं सोमदेव जैसे संस्कृत के आचार्य थे, जिनका प्रभाव काव्य, कला एवं भाषा की दृष्टि से तत्कालीन hindi sahitya के रचनाकारों पर भी पड़ रहा था। इस समय हिंदी भाषा की एक उपभाषा राजस्थानी में चारण एवं भाट कवियों ने रासो काव्य लिखना प्रारंभ किया। यह महत्वपूर्ण, राजस्थानी में चारण और भाट कवियों दोनों ने ही रासो काव्य लिखना प्रारंभ किया।
रासों में ओज गुण व वीर रस युक्त शब्दावली होने के कारण यह जनप्रिय बन गया था। तो रासों के अंदर ओज गुण था और वीर रस का प्रयोग होता था, यही कारण था कि वे जनप्रिय हो गए थे। रासों में वीर रस के साथ श्रृंगारिक भावों का भी स्थान दिया गया था। रासो इस युग का आदिकाल का जो है रासो है सबसे लोकप्रिय ग्रंथ है और गुण ओज है, वीर रस के साथ में श्रृंगार रस का भी वर्णन है, जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं। इस प्रकार हिंदी भाषा के क्षेत्र में राजस्थानी, डिंगल, तत्सम शब्दावली, संस्कृत शब्द तथा इस्लामी संपर्क होने के कारण अरबी, फारसी, तुर्की के शब्दों का प्रयोग होने लगा। हिंदी में अमीर khusro की पहेलियों में इसका प्रयोग देखा गया, सारी भाषाओं का यानी कि अरबी फारसी के शब्दों का। अतः आदिकाल में आपसी राज्यों का अंतः संघर्ष, धार्मिक मत मतांतरों का संघर्ष तथा भाषा की संक्रमणता से युक्त रही। इस संघर्ष काल में विभिन्न प्रकार की साहित्यिक pravritiyan इस युग की विशेषताएं बनी रही। अब हम उपसंहार के रूप में जो महत्वपूर्ण पंक्तियां है उस पर चर्चा करते हैं। सबसे जो पहली महत्वपूर्ण पंक्ति है वो है vidyapati की पदावली भक्ति काव्य है या श्रृंगारिक, इसका निर्णय तो अभी तक अनिर्णित है, यानी कि विवाद रहा है कि यह भक्ति काव्य है vidyapati पति की पदावली या फिर श्रृंगारिक काव्य। khusro की पहेलियां इसके बाद के साहित्य में दिखाई नहीं देती। ढोला मारू का प्रेमाख्यान रूपी सूफी कवियों में परिलक्षित होता है। सिद्धाचार्यों तथा जैन संप्रदाय में योग साधना, कबीर में तथा अद्वैतवाद विशिष्टाद्वैतवाद के मर्म को सूर तुलसी ने आत्मसात किया। तो मीरा ने माधुर्य भाव को भक्ति की भक्ति को अपनाया। आदिकाल में राष्ट्र प्रेम को भारतेंदु हरिश्चंद्र, जयशंकर प्रसाद एवं निराला ने अपने काव्य में स्थान दिया। तो अपभ्रंशकालीन बौद्ध धर्म बौद्ध मत से प्रभावित महादेवी वर्मा के काव्य में करुणा की धारा प्रवाहित हुई। तो इस तरह से आदिकाल ने आगे वाले साहित्य को भी प्रभावित किया और किस प्रकार से किया, किसे किया, यह हमने इस वीडियो में जानकारी दी। आशा है आपको इस वीडियो से लाभ मिला होगा। आपको यदि वीडियो यह वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को आप अपने मित्रों तक पहुंचाएं, इसे शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। जय हिंद।